नमस्कार दर्शकों आप सभी का हमारे चनल में बहुत बहुत स्वागत है नए साल की शुरुवात पोस की अमावश्या से हो रही है इस समय पोश माह चल रहा है ऐसे में पोस माह की अमावश्या पंदरवी तिथी को होती है पोश्मा अवावस्या के दिन पवित्र नदी में इसनान करना, दान करना का आदी महत्व बताया गया है इस दिन पित्र दोस से मुक्ति प्राप्ति के लिए विशेश उपाए भी किये जाते हैं पित्र दोस के कारण परिवार की सुक समरदी और शान्ती में प्रभाव पड़ता है इसलिए आप इस दिन अपने पित्रों की शान्ती के लिए कुछ उपाए भी कर सकते हैं साल का पहला दिन है और इस दिन आप किसी भी पवित्र नदी में जरूरी सनान करें अगर संभव ना हो पाए तो आप घर में ही नहाने के पानी में एक चुटकी हल्दी और गंगा जल जरूर मिला लें उससे आप इसनान करें अश्मेक यल्ग के बरावर आपको फल की प्राप्ति होगी गंगा इसनान के बरावर फल मिलेगा आप अपने वंश व्रदी में समस्या आ रही है इन सबसे मुक्ति के लिए भी अमावश्या के दिन उत्तम माना गया है आईए आपको बता दें पोश अमावश्या कब है और इस तिथी को आप क्या उपाए कर सकते हैं जिससे आपके जीवन में चल रही समस्याओं से समाधान प्राप्त कर सकते हैं आप पोश अमावश्या के दिन सरवार्त सिध योग भी बन रहा है और यह योग सुभा साथ बज कर चौदा मिनिट से शाम चार बज कर तेविस मिनिट तक कर रहेगा पोश अमावश्या शुरू हो जाएगी दो जनवरी को दो जनवरी को आप इसनान करें और अपने घर में विदिवत पूजन करें पोश मावश्या के दिन आप प्राता काल से ही नदी में जाकर इसनान कर सकते हैं या हमने बताया है कि घर में आप गंगा जल और हल्दी डाल कर इसनान करें साथ ही इसके बाद आप विदिवत भगवान का पूजन करें जिस भी जरूरत मन्द को दान करें अन का दान कर सकते हैं वस्तर का दान कर सकते हैं सोना चांदी गाय दान भी कर सकते हैं तो आप जैसी आपके श्विक्षा हो उस हिसाब से आप दान कर सकते हैं इस दिन बताया जाता है कि पित्रों की पूजा भी की जाती है पोश्यमा वस्या के अच्छा आज़ा सकते हैं आज के दिन पित्रों को त्रप्त करने के लिए ये सब किया जाता है ताकि फित्र खुश हो जाएं और आपके घर में सुक सांती एवम समरद्धी बनी रहें आपको अच्छा आसिरवात दे सकें ऐसा करने से पित्र दोस भी मुक्ती मिलती है आपके घर में अगर किसी को पित्र दोश लगा हुआ है तो वो भी यह उपाय कर सकते हैं पित्रों के लिए शाद कर्म के लिए आपको सुभा 11.30 मिनिट से लेकर दो पहट 2.30 मिनिट तक का समय उत्तम रहेगा तो इस बीच में आप अपने पित्रों का शाद कर्म भी करवा सक अमावस्या के दिन आप पीपल के व्रक्ष की पूजा अवश्य करें पीपल के व्रक्ष के नीचे एक सरसो के तेल का दीपक अवश्य जलाएं और काले तिल जल में मिला कर पीपल के व्रक्ष की जड़ में जरूर समर्पित करें पीपल के व्रक्ष की परिक्रमा सुबह के स समय अवश्य करें जिससे आपके पित्र भी तरप्त रहेंगे और भगवान 33 कोटी देवी देवताओं का आशिरवाद भी आप पर बना रहेगा अमावश्या के दिन आप दान दक्षना अवश्य करें यदि संभव ना हो पाए तो आप अकेला शिवलिंग पर आप एक लोटा में धन धान की कोई कमी नहीं रहेगी भोले नात पर काला तिल जरूर समर्पित करें अमावश्या के दिन आप अपने पित्रों के तरपन के साथ साथ भगवान शिव की आराधना भी करें तो दर्शकों आप और भी उपाए जानना चाहते तो हमारे चैनल से जुड़िएग सरी शिवाए नमस्टा